ये हमारा Daikin ac का remote. चलिए मैं आप लोग इसका पूरा फीचर्स बताऊंगा किस तरह से आपको remote को यूज़ करना होता है, हर एक चीज़, क्योंकि जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आपके पास Daikin ac है तो। सबसे पहला नॉर्मल फीचर्स मैं आप लोगों को बताऊंगा ईजिली तरीके से, जिससे आपको समझ में आ पाए। ऑन ऑफ बटन, ये नॉर्मल सा बटन है जिससे हम ac को ऑन ऑफ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा बटन आता है वो भी काफ़ी कमाल का है, टेम्परेचर अप डाउन का। जितना टेम्परेचर कम कीजिएगा उतना हमारे ac का कूलिंग बढ़ेगा और जितना टेम्परेचर ज़्यादा कीजिएगा उतना कूलिंग हमारा रूम में कम होगा। उसके बाद आता है यहाँ पे रूम टेम्परेचर, इस बटन को प्रेस कीजिएगा तो आपको रूम में नॉर्मली जो टेम्परेचर होता है वो आपका डिस्प्ले में शो करेगा। उसके बाद नीचे में आता है पावर चिल का एक ऑप्शन। ये बटन काफ़ी कमाल का बटन है जो Daikin ac में आपको ज़्यादा मिलेगा देखने में। इस बटन को प्रेस कीजिएगा, कंप्रेसर हमारा हाई स्पीड में रन करेगा, जिससे हमारे रूम में कूलिंग जल्दी से जल्दी मिलेगा। मतलब जहाँ पर आपको नॉर्मल कूलिंग पंद्रह मिनट में मिलता है वहाँ पर आपको दस मिनट में ही काम हो जाएगा। नेक्स्ट बटन हमारा मोड का आता है। नॉर्मल मोड यहाँ देख सकते हैं, फ़ैन मोड आया हुआ है। फ़ैन मोड जो हमारा होता है वो नॉर्मल हवा फेंकने के लिए होता है, नॉर्मल आपको हवा फेंकेगा, उसके बाद आपको कूलिंग मिलेगा नहीं, ठीक है। उसके बाद आता है यहाँ पर आपका बरसात के समय में यूज़ होता है, ठीक है, ये मोड। उसके बाद आता है हमारा कूल मोड। कूल मोड जो होता है वो ज़्यादातर हम लोग हर मौसम के लिए रखते हैं, क्योंकि टेम्परेचर को ईजिली हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं कि कितना टेम्परेचर हमें रखना है या नहीं रखना है। कूल मोड पे नॉर्मली ज़्यादातर कूल मोड ही यूज़ होता है। उसके बाद एक हमारा ड्राई मोड था जो बरसात के समय में यूज़ होता है। ये कोनो का बटन कभी भी आप प्रेस कीजिएगा तो हमारा कंप्रेसर मीडियम स्पीड में चलेगा, जिससे हमारा कूलिंग कम से कम होगा और प्लस हमारा इलेक्ट्रिसिटी बिल जो रहता है वो हमें कम से कम देखने को मिलेगा। मतलब इससे इलेक्ट्रिसिटी भी आपका सेव होता है अगर आप इकोनो बटन को प्रेस करते हैं तो। उसके बाद हमारा स्विंग का एक ऑप्शन आता है, देख सकते हैं डिस्प्ले में भी यहाँ पर शो कर रहा है स्विंग का, तो इसलिए आप स्विंग को यूज़ कर सकते हैं इस बटन को प्रेस करके। बहुत ही काम गए, आपको स्विंग को अप डाउन कराना है या फिर एक जगह स्थिर रखना है, आप इस बटन को प्रेस करके यूज़ कर सकते हैं। दोनों स्विंग आप ऊपर और नीचे हैं, एक हॉरिजॉन्टल था एक वर्टिकल है, तो दोनों अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। हॉरिजॉन्टल आपका होता है लेफ्ट राइट मूव करता है और वर्टिकल अप डाउन मूव करता है। उसके बाद फ़ैन स्पीड का यहाँ पर बटन है। नॉर्मली इस बटन को प्रेस कीजिएगा तो फ़ैन का जो स्पीड है आप उसको अपने हिसाब से घटा और बढ़ा सकते हैं। जो हमारे इंडोर यूनिट से ब्लोअर का स्पीड आता है, आप समझ सकते हैं। इंडोर से जो हवा का फ्लो है उसको ज़्यादा बढ़ाना चाहिए इसलिए आप बढ़ा सकते हैं, कम करना चाहे तो इसलिए आप कम कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा क्वांडा का बटन। ये बहुत कमाल का बटन है, ये आपको हर ac में नहीं मिलता है। इस बटन को प्रेस कीजिएगा तो हवा का फ्लो हमारा डायरेक्ट बैक साइड में वॉल पे जाएगा। वॉल पे जाने के बाद ही हमारे शरीर में ये हवा लगेगा। मतलब इससे हमारा क्या होगा कि हमारा जो शरीर है उसमें डायरेक्टली अगर हवा शरीर में पड़ता है तो नुकसान होता है, तो इससे हमारा जो हेल्थ रहेगा वो नुकसान नहीं होगा, क्योंकि क्वांडा बटन प्रेस करने से वॉल पे लगने के बाद ही हमारे शरीर में हवा का फ्लो लगेगा। स्मेल का एक ऑप्शन है। नॉर्मली स्मेल का ऑप्शन से ये होगा कि ac जब हमारा चलेगा तो एक अलग तरह का हवा प्रोवाइड होगा, जिससे हमें मतलब गंदगी टाइप का हवा नहीं लगेगा, मतलब फ्रेश हवा लगेगा। इस हिसाब से यहाँ पर बटन प्रेस किया हुआ है। नॉर्मली ज़्यादा इसमें यूज़ नहीं होता है, मतलब एक ऑप्शन दिया हुआ है।
उसके बाद बैक लाइट का एक ऑप्शन है, इस बटन को अगर प्रेस कीजिएगा तो बैक लाइट का लाइट जल जाएगा आपका, जो कि आप दिख रहा होगा रिमोट में बहुत हल्का जल रहा है। इस बटन को प्रेस करते हैं नॉर्मली आपका बैक लाइट का ऑप्शन ऑन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा चाइल्ड लॉक का एक ऑप्शन आता है। चाइल्ड लॉक का प्रेस, इस बटन को प्रेस कीजिएगा तीन सेकंड के लिए और बैक लाइट को, तो ऑटोमेटिक आपका जो रिमोट है वो लॉक हो जाएगा, ठीक है। लॉक होने से कोई भी बटन काम नहीं करेगा, दोबारा आपको फिर से काम करने के लिए तीन सेकंड के लिए प्रेस करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो हमारा बटन है वो हमारा गुड स्लीप का एक ऑप्शन है। स्लीप मोड का नॉर्मली जो यूज़ होता है वो रात के समय में होता है। आठ या नौ घंटे का ये आपका टाइमर रहता है, जो कि आपको एक घंटे में एक टेम्परेचर होगा और दो घंटे में दो टेम्परेचर होगा। नॉर्मली अगर आपका चौबीस है तो एक घंटे में पच्चीस होगा और पच्चीस है तो एक घंटे में आपका छब्बीस होगा। इस तरह से ये चलेगा। आठ या नौ घंटे के प्रोसेस होता है। स्लीप मोड को यूज़ कर सकते हैं आप, रात के समय में ज़्यादातर यूज़ होता है, जिससे आपको नॉर्मल कूलिंग मिलेगा, जो कि आपके शरीर को भी नुकसान नहीं होगा, प्लस आपको ज़्यादा कूलिंग नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो बटन है वो सिलेक्ट करने के एक ऑप्शन है, जो हम अगर हम चाहें तो अपना टाइमर को सिलेक्ट कर सकते हैं और कैंसिल का भी यहाँ पर बटन दिया हुआ है कि अगर हम कैंसिल करना चाहें तो इसलिए हम कैंसिल कर सकते हैं। ऑन टाइमर ऑफ टाइमर सामने में है कि हम चाह रहे हैं एसी ऑटोमेटिक ऑन करना तो वो भी कर सकते हैं, ऑफ करना चाहे तो इसलिए हम ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर भी टाइम का एक सेटिंग दिया हुआ है, इसलिए हम टाइम को देख करके भी सेट कर सकते हैं। कैंसिल भी करना है तो कैंसिल कर सकते हैं, वहाँ पर भी वो ऑप्शन है। तो ये कुछ जानकारी, एक डिटेल था जो मुझे अपने वीडियो के थ्रू बताना था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा।